जय सीताराम दोस्तों, मैं वैद्य राजीव शुक्ला आज एक विशेष पौधे के बारे में जानकारी दूँगा। इसकी जानकारी और वीडियो पहले मैं लगभग लगभग दे चुका हूँ। तो उस समय ये पौधा आधा अधूरा था, पत्तियाँ बस थीं, इस कारण से मेरे को दोबारा वीडियो बनाना पड़ रहा है। और कई सज्जनों ने मैसेज किया कि इसका पहचान कैसे करें, तो मैं आज पहचान के विषय में ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों देख लीजिए, इसका फूल भी आज देख लीजिए, फूल करीब पाँच पंखुड़ियों का होता है और इसमें केसर लगा हुआ होता है, थोड़ी बड़ा टाइप में फूल होता है। फूल को देख लीजिए और पाँच दल करीब नीचे भी होते हैं और बहुत ही मनमोहक और प्यारा फूल होता है, पीले कलर का फूल होता है। पत्ते तो आप देख ही रहे हैं, पत्ते एकदम मुलायम रहते हैं, बिल्कुल पहले की पहले की तरह मुलायम, जैसे मखमल का कपड़ा रहता है उसी प्रकार पत्ते रहते हैं। और इसका फल देख लीजिए, ये देखिए फल कंघी की तरह होता है, इसीलिए इसको कंघी बोलते हैं दोस्तों। और ये बलाओं के अंतर्गत आता है, ये तीसरे नंबर की बला है। इसके जड़ का उपयोग, बीजों का उपयोग और पत्तों का उपयोग किया जाता है। पत्तों का उपयोग मैं बता चुका हूँ बवासीर में। इसकी तासीर बहुत ही ठंडी होती है। और मैं बीज दिखाना चाहूँगा, ये इसको मसल कर मैं बीज निकालता हूँ, इसके छोटे-छोटे बीज होते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं बीज निकाल के दिखा रहा हूँ। ये ये देखिए छोटे-छोटे बीज होते हैं इसमें। ये बिल्कुल कहा जाए तो ये राई के दाने पर चपटे थोड़ी दिल के आकार के होते हैं। ध्यान से देख लीजिए, मैं पास करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए बीज होते हैं और इसके यहाँ कई पेड़ लगे हुए हैं। दोस्तों मैं बरियारी अब यहाँ प्रचुर मात्रा में लगी हुई है, तो उसी पे मैं सोचा कि आपको जानकारी दे दी जाए कि ये है बरियारी। ये देखिए इसमें भी फल हैं और धीरे धीरे करके अब ये इसी तरह फलती फूलती रहेगी और हम लोगों का उपयोग का साधन है और इसी का उपयोग करके काफ़ी लोगों का इलाज हमने किया है और सक्सेस हुआ है। तो दोस्तों बड़ी आंत में कोई भी समस्या किसी के हो तो अग इनके पत्तों का बखूबी उपयोग कर सकते हैं, या पेट बढ़ा हुआ हो तो पत्तों का उपयोग कर आप पेट को घटा सकते हैं, मोटापा घटा सकते हैं, बवासीर ख़त्म कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और आगे बढ़ाएं, जिससे अन्य लोग भी इसकी जानकारी से लाभ ले सकें। दोस्तों धन्यवाद।